Hi everyone, once again welcome to our Wolf Trade channel. तो अभी हम बात करने वाले हैं ट्रॉन के बारे में, क्योंकि सबसे बुरी जो अपडेट आ रही थी ट्रॉन के बारे में वो यही थी कि इसका जो स्टेबल कॉइन है वो अपनी स्टेबिलिटी लूज कर रहा है, या फिर ये बोला जा रहा था कि ये डीपैक हो रहा है, जिस कारण ट्रॉन प्रोजेक्ट पूरा खत्म होने वाला है, बिल्कुल वैसे ही जैसे टेरा का लूना और यूएसटी खत्म हुआ था। लेकिन अभी जो लेटेस्ट अपडेट है उसके अनुसार यूएसडीडी वापस अपने सही प्राइस पे आ चुका है और इसी का सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा ट्रॉन के ऊपर। तो यहाँ मैं आपके साथ कुछ अच्छी अपडेट्स शेयर करने वाला हूँ ट्रॉन के बारे में। तो अगर आप भी एक ट्रॉन होल्डर हैं तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसी वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा प्रोजेक्ट शेयर करने वाले हैं जो कि मूव टू अर्न है, यानी कि अगर आप पैदल चलोगे तो आपको अर्निंग भी होने वाली है। बिल्कुल वैसे ही जैसा हमने जीएमटी देखा था पहले, तो जीएमटी जैसे प्रोजेक्ट आपके साथ शेयर करने वाला हूँ जिसकी बहुत ही जल्द लिस्टिंग होने वाली है, तो जिस कारण आपको प्रॉफिट भी बहुत बड़ा हो सकता है। तो वीडियो को भी लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए तो वॉलफिट को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। बाकी अपडेट्स आपको हमारे टेलीग्राम के ऊपर मिलती रहेंगी। वॉलफिट ऑफिशियल सर्च कर सकते हैं या फिर आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ ऑलरेडी मैं डाल रहा हूँ कौन सा कॉइन कब बाय करना है, कब सेल करना है। आपको सारी अपडेट, सारी क्रिप्टो कॉल्स एंड सिग्नल साथ के साथ मिलते रहेंगे और हम आपके साथ स्टॉप लॉस भी शेयर करेंगे ताकि आपका लॉस बिल्कुल भी ना हो। तो एक्चुअल में क्या हुआ कि ट्रॉन का जो यूएसडीडी है, यानी कि पूरी दुनिया का सबसे पहला ऐसा स्टेबल कॉइन जो कि क्रिप्टो कॉइन है और जो डिसेंट्रलाइज्ड है, ऐसा आज तक का कोई भी डिसेंट्रलाइज्ड स्टेबल कॉइन नहीं आया है, लेकिन सिर्फ ट्रॉन ही अपना एक ऐसा यूएसडीडी लेकर आया था और इसकी वैल्यू चली गई थी $0.92, यानी कि जो $1 के बराबर होना चाहिए, लेकिन इसकी वैल्यू स्लिप हो चुकी थी 0.928 पर यूनिट के हिसाब से, जो कि जून 19 को हुई थी, जिस कारण बहुत ज़्यादा मार्केट में पैनिक क्रिएट हो चुका था। लेकिन अब ये स्लोली ऑलरेडी रिकवर कर चुका है, $0.99 तक आ चुका है, यानी कि हम बोल सकते हैं कि इसकी वैल्यू ऑलरेडी ऑलमोस्ट $1 पहुंच चुकी है, जो कि एक्चुअल में है 0.994, ऑलमोस्ट $1 के बराबर पहुंच चुकी है। तो पहले भी ट्रॉन ने ऐसी अपडेट्स दी थी कि वो ऑलरेडी कुछ ना कुछ अमाउंट इंजेक्ट कर रहे हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स इंजेक्ट कर रहे हैं ताकि यूएसडीडी का प्राइस कभी भी अनस्टेबल ना हो। तो एक्चुअल में वो एक ऐसा वक्त चल रहा था जब यूएसडीसी जैसे कॉइन या फिर बीटीसी जैसे कॉइन्स भी नीचे गिर रहे थे। तो तब भी एक ऐसा ट्वीट किया था ट्रॉन फाउंडेशन ने, ट्रॉन दाओ ने, कि एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि इनके पास जो कोलैटरल बैक्ड अप एसेट्स पड़े हैं वो बहुत ही ज़्यादा हैं। अगर हम ट्रॉन्स की बात करें तो 10.8 बिलियन से भी ज़्यादा ट्रॉन्स पड़े हैं, बीटीसी 14,000 से भी ज़्यादा पड़े हैं। यूएसडीटी की बात करें यानी कि टेथर, इनके पास 140 मिलियन से भी ज़्यादा पड़े हैं, यूएसडीसी 990 मिलियन से भी ज़्यादा हैं। तो इतनी बड़ी अगर कोलैटरल बैकअप सिक्योरिटीज़ ऑलरेडी पड़ी हैं तो इनका कॉइन इतनी आसानी से अनस्टेबल नहीं हो पाएगा। और किसी भी प्रोजेक्ट का अगर हम सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसेट की बात करें तो उनका स्टेबल कॉइन ही रहता है। अगर स्टेबल कॉइन $1 के बराबर रहता है तो उससे क्या है कि मार्केट में नाम खराब नहीं होता और प्रोजेक्ट भी बहुत अच्छे से काम करता है, यानी कि एक तरीके का पैनिक रेट नहीं होता। और इनका जो अभी कोलैटरल रेशियो है यूएसडीडी की बात करें तो 313.5% है, यानी कि वैसे 100% होना चाहिए, लेकिन ये 213.5% एक्स्ट्रा है।
तो ये सब कुछ मैं USDT के बारे में आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि पूरा का पूरा ट्रॉन प्रोजेक्ट इसके ऊपर डिपेंड करता है और दूसरा ये डिपेंड करता है अपने TVL के ऊपर। जो टोटल वैल्यू लॉक्ड है ट्रॉन की वो टॉप मोस्ट में से एक है। एक्चुअल में अगर हम टॉप 10 की बात करें जो कि 2022 के फर्स्ट हाफ में आते हैं, तो उसमें सबसे ऊपर BNB chain तो आता ही है, लेकिन दूसरे नंबर पर ट्रॉन प्रोजेक्ट है। यानी कि ट्रॉन का जो TVL है, टोटल वैल्यू लॉक्ड है, वो सबसे ज़्यादा है BNB के बाद। इसके अलावा अगर बाकी प्रोजेक्ट्स की बात करें उसमें एवलांच आता है, सोलाना है, Polygon, Fantom, Waves, Arbitrum, Parallel, Cronos, तो कई सारे हैं, लेकिन ट्रॉन मोस्ट प्रॉमिसिंग प्रोजेक्ट्स में से एक है। जिस कारण जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि ट्रॉन को आप अभी भी बाय या फिर होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि जनरली जब मार्केट कोलैप्स होती है, मार्केट नीचे गिरनी शुरू होती है, तो ट्रॉन का प्राइस 2-3 रुपये तक चला जाता है। लेकिन इस बार जो ट्रॉन का प्राइस है ये 5-5.5 रुपये के आसपास स्टेबल ही पड़ा है, यानी कि इससे नीचे नहीं जा पा रहा। और वैसे भी डंप के अंदर ही इसी कॉइन का प्राइस करीब 7-8 रुपये तक भी पहुंच गया था। और वैसे भी जैसे अब अभी सेकंड हाफ शुरू हो चुका है 2022 का, तो ट्रॉन का फिर से जो सेकंड सीजन है हैकाथॉन का वो शुरू हो चुका है। इसमें कई सारे पार्टिसिपेंट्स आएंगे, कई सारी ऐप्स बिल्ड होने वाली, कई सारे नए प्रोजेक्ट्स ट्रॉन के ऊपर बिल्ड होने वाले हैं, जिससे ट्रॉन का इकोसिस्टम और भी बड़ा होने वाला है, जिस कारण ट्रॉन अभी भी आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। अब हम बढ़ेंगे हमारे एक top most move to earn project के बारे में। तो मूव टू अर्न अगर आपको नहीं पता है तो ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसमें क्या है कि अगर आप पैदल भी चलते हैं, जॉगिंग करते हैं, तो उससे आपको पैदल चलने पर भी अर्निंग होती है। तो GMT उन्हीं में से एक ऐसा प्रोजेक्ट था जिसने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दिया था इस डंप से पहले। और अभी भी कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, तो उनमें से कुछ ही ऐसे गिने चुने प्रोजेक्ट होते हैं जो अच्छा परफॉर्म करते हैं, उन्हीं में से एक है Menzy। तो ये एक तरीके का air driven income generation project है जिससे आप फिट एंड हेल्दी भी रहेंगे और इसके साथ आपको अर्निंग भी होने वाली है। तो Menzy का आपको कॉइन भी मिल जाएगा MNZ के नाम से कॉइन मार्केट कैप के ऊपर। तो यहाँ आप देख पाओगे अभी इसका ICO and हो चुका है और इसकी लिस्टिंग जो होने वाली है वो होगी बाय बिट के ऊपर। सबसे पहले इसकी बाय बिट के ऊपर होने वाली है। इनकी टोटल सप्लाई 2 बिलियन की है और इसी के साथ अभी इसके जो पार्टनर्स हैं उसमें CDFI भी है, डिसेंट्रल लैब्स है, ब्लॉक पैड, ब्लॉकटोपिया, पूल्स। तो ये जो मैं प्रोजेक्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, एक्चुअल में इसके जो पार्टनर्स हैं और इसी के साथ जो एडवाइजर्स हैं वो बहुत बड़े बड़े हैं और इसी में IBA भी है, यानी कि इजरायली ब्लॉकचेन एसोसिएशन भी है। तो इसकी जो लिस्टिंग होने वाली है वो $0.006 के आसपास रहेगी। इसका IGO पहले ही CDFI के ऊपर हो चुका है, IGO round हो चुका है जो कि 27 को हुआ था, $0.006 पर इसका पब्लिक राउंड प्राइस था। और सबसे बड़ी चीज़ ये 9 मिनट के अंदर पूल्स के ऊपर सेल आउट हो चुका था। CDFI के ऊपर भी बहुत जल्द सेल ऑफ हुआ और ब्लॉक पैड के ऊपर 5 मिनट के अंदर हो गया था। ट्रस्ट स्वैप के ऊपर भी सेल ऑफ हो गया, यानी कि अच्छा प्रोजेक्ट है, ट्रस्टेबल प्रोजेक्ट है, जिस कारण इसकी सेलिंग भी बहुत ही फास्ट चल रही है। वरना जनरली क्या होता है कि अगर जब मार्केट में डंप चल रहा हो तो ऐसे जब भी आइडियाज़ आते हैं तो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, लेकिन MNZ यानी कि Menzy का प्रोजेक्ट अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अभी MNZ और USDT का इनका पेयर आने वाला है जुलाई ऑफ 6 को, जो कि कल के दिन।
आने वाला है। I think आप शायद जिस टाइम ये वीडियो देख रहे होंगे तब भी 6 जुलाई होगा। ये 10 AM UTC को हो जाएगा, तो आप बायबिट के ऊपर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस कॉइन को पहले बाय कर सकते हैं ताकि आप होल्ड करके या फिर किसी न किसी तरीके से सही टाइम पे एंट्री लेके एग्जिट करके एक अच्छा प्रॉफिट भी बुक कर पाएँ। तो इतना ही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। मैं और भी कुछ ना कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ हमारे टेलीग्राम के ऊपर, कौन सा कॉइन कब बाय करना है, कब सेल करना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करते हुए हमारे चैनल Wolf Trade को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Stay tuned, stay safe, stay healthy. Thank you so much.